हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में बात करेंगे diabetes के बारे में, या Ayurveda की भाषा में इसे मधुमेह भी कहा जाता है। बहुत से लोग ये सोचते हैं कि अब हमें diabetes हो गई है, ब्लड शुगर लेवल्स बढ़ गए हैं, तो हमें ज़िंदगी भर के लिए medicine के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ेगा। देखिए, अगर आपके ब्लड शुगर लेवल्स फास्टिंग पे 100 से 140 के बीच में आ रहे हैं तो that means आपको diabetes नहीं है, आपके ब्लड शुगर लेवल्स बिल्कुल नॉर्मल है। Only thing is you have to take care of your diet and lifestyle, that's it. लेकिन अगर आपके ब्लड शुगर लेवल्स 140 को एक्सीड कर रहे हैं, उससे ज़्यादा आ रहे हैं, तो कंडीशन बिट वरीसम है, लेकिन वो भी कंट्रोल की जा सकती है, रिवर्स की जा सकती है। Diabetes एक ऐसी बीमारी है जो शरीर को अंदर ही अंदर से खोखला कर देती है। देखिए, होता क्या है, जब पेशेंट का ब्लड शुगर लेवल 140 से ज़्यादा जाता है तो body के अंदर बहुत सारे फ्री रेडिकल्स रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाते हैं, जो कि हमारे बहुत से ऑर्गन्स को अफेक्ट करते हैं, जैसे कि किडनी है, लीवर है। तो हमने इन फ्री रेडिकल्स को रिलीज़ होने से रोकना है, और वो रुकेगा तभी जब हमें diabetes का रूट कॉज का पता होगा। अगर रूट पकड़ी गई, जड़ पकड़ी गई, तो कट भी सकती है वो। इसीलिए मैं कहती हूँ कि diabetes is always reversible, इसे रिवर्स किया जा सकता है। लेकिन उससे पहले हमें ये देखना होगा कि डायबिटिक पेशेंट के सिम्टम्स क्या होते हैं। उसको ब्लड ब्लड शुगर लेवल्स उनके बढ़े हुए होंगे, उनको यूरिन ज़्यादा आता है, उनको प्यास ज़्यादा लगती है, उनको भूख ज़्यादा लगती है, घबराहट होती है, वीकनेस बहुत ज़्यादा रहती है, टांगों में दर्द रहता है। अलग अलग पेशेंट्स को अलग अलग सिम्टम्स आते हैं। बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनके ब्लड शुगर लेवल्स 200 तक होते हैं, लेकिन उनको कोई सिम्टम ही नहीं होता। तो it depends from body to body, ठीक है। Diabetes को रिवर्स बिल्कुल किया जा सकता है। रिवर्स तभी हो सकती है ये जब हमारा diet और lifestyle नेचर के साथ सिंक्ड इन होगा, ठीक है। जिस तरह से हमारी body को गॉड ने डिज़ाइन किया है, अगर हम उसी के हिसाब से अपना खान पान, आहार विहार रखेंगे तो कोई भी मेडिकल कंडीशन रिवर्स की जा सकती है। सिर्फ diabetes ही नहीं, किसी को भी रिवर्स किया जा सकता है। तो रिवर्स अगर हो जाता है, हमें हमें कैसे पता चले कि हमारी body के अंदर जो ब्लड शुगर लेवल्स है वो रिवर्स हो रहे हैं या we are going back to normal. तो सबसे पहले आपको ब्लड शुगर लेवल्स जो आपके होंगे वो धीरे धीरे ग्रेजुअली कम होने दिखने कम दिखने लगेंगे। जैसे अगर लेट से आपकी फास्टिंग पे शुगर 200 तक जा रही है तो वो धीरे धीरे ग्रेजुअली 100 टू 140 के बीच में आने लगेगी। हमारी जो डाइजेशन है वो नॉर्मल हो जाएगी। डाइजेशन का diabetes से बिल्कुल डायरेक्ट लिंक है। अगर खाया हुआ भोजन हमें अच्छे से पच नहीं रहा है तो उसके न्यूट्रिएंट्स या उसके नरिशमेंट हमें नहीं मिल पाएगी, ना वो हमारी body के अंदर प्रॉपरली एब्जॉर्ब होगा, वो ऐसे ही एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो जठरा अग्नि का जो हमारे डाइजेस्टिव फायर है उसका प्रॉपर बैलेंस में होना बहुत ज़रूरी है किसी भी डिजीज़ को ठीक करने के लिए। तो अगर अपनी diabetes, आपकी diabetes रिवर्स हो रही है body के अंदर, तो हमें अपनी डाइजेशन नॉर्मल होती हुई दिखेगी, हमारा वेट बैलेंस होता हुआ दिखेगा। डायबिटिक पेशेंट का जनरली देखा जाता है कि वेट लॉस हो जाता है, एकदम से सडन वेट लॉस होता है अनएक्सप्लेन्ड।
तो वो हमें बैलेंस होता हुआ दिखाई देगा जब ये कंडीशन रिवर्सल होगी। और ऑफ कोर्स अगर वेट बैलेंस होगा तो जो लुक है वो भी यंग हो जाएगी, राइट। साथ ही साथ जो मेडिसिन या insulin की इंटेक हम लोग कर रहे हैं, पेशेंट को देनी पड़ रही है मेडिसिन या insulin की इंटेक, वो धीरे धीरे ग्रेजुअली कम होती जाएगी और एक दिन ऐसा भी आएगा जब वो बंद हो जाएगी, ठीक है। तो अब बात करते हैं diabetes के कॉजेज़ की, क्या-क्या कारण है इसके। कारण मैं हमेशा हर डिजीज़ के दो ही बताती हूँ, एक डाइट और दूसरा lifestyle. तो सबसे पहले lifestyle की बात करते हैं। जो लोग कम फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, sedentary lifestyle है, जैसे कि ये corona virus के अब एरा में sedentary lifestyle ऑलमोस्ट सबका हो गया है, सब अपने अपने घरों पे वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, लॉन्ग आवर्स ऑफ सिटिंग हो गई है, sedentary lifestyle हो गया है, ना कोई वॉक है, ना कोई जॉगिंग है, ना योगा है, ना एक्सरसाइज है, किसी भी तरह का कुछ भी हम फिजिकल वर्क नहीं कर रहे हैं, तो ये लोग ज़्यादा प्रोन हो जाते हैं, स्पेशली वो जो थोड़े ओवरवेट हैं या जिनकी फैमिली में रन कर रही है diabetes, जैसे आपके पेरेंट्स या उनके पेरेंट्स को है, तो वो लोग ज़्यादा प्रोन हैं diabetes को होने के। दूसरा कारण ये है कि हम ओड आवर्स पे स्लीपिंग कर रहे हैं। मैंने अपनी एक दूसरी वीडियो में बताया था आपको कि ग्रीष्म ऋतु के अलावा यानी कि गर्मियों के अलावा दिन में सोना Ayurveda के अकॉर्डिंग वर्जित है, दिन में नहीं सोना चाहिए। इससे कफ बहुत ज़्यादा बनता है body के अंदर। कफ अगर ज़्यादा बन जाएगा तो हमारी जो डाइजेस्टिव फायर है, जो जठर अग्नि है हमारी, वो मंद पड़ जाती है, जिसकी वजह से फूड एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है। तो दिन के टाइम पे नहीं सोना है। और ऐसा भी नहीं है कि रात को हम बारह बजे सो रहे हैं और सुबह पाँच बजे उठ रहे हैं। नींद अपनी पूरी प्रॉपर लेनी है। प्रॉपर नींद से हमारी इम्यूनिटी भी बनती है। इम्यूनिटी बहुत ज़रूरी है हर डिजीज़ से फाइट बैक करने के लिए, ठीक है। तो जो स्लीप है उसको हेल्दी रखें और प्रॉपर टाइम से सोएं। रात को दस साढ़े दस सो के सुबह पाँच या छः बजे तक उठना, इतनी नींद इज़ गुड। सुबह उठ के आप अपना गायत्री मंत्र कर सकते हैं, मेडिटेशन करें, योगा करें। Early to bed early to rise makes the day healthy and wise. बहुत पुरानी सेइंग है पर बहुत अच्छी है, old is always gold, right. Then हमने जो फूड्स की जो इंटेक है हमारी, कभी भी नहीं खा लेना ऐसे ही चलते फिरते। मिड मील स्नैक्स ठीक है लेने हैं, पर वो प्रॉपर अमाउंट में लेने हैं। ये नहीं है कि आज हमने दोपहर को आलू पूरी खाए हैं, शाम को अगर हलवा बना है तो वो भी थोड़ा सा खा लिया। थोड़ा सा ध्यान रखना है किस चीज़ को कितने अमाउंट में खाना है, हमारी body को कौन सी चीज़ कितनी अमाउंट में चाहिए, राइट। उसके बाद हमने ओवर ईटिंग से परहेज़ रखना है, भूख से ज़्यादा नहीं, हमेशा भूख से कम खाना है, ये चीज़ को हमेशा ध्यान रखें, ठीक है। उसके बाद जो डिनर है, रात का जो खाना है, उसको हमने हैवी नहीं खाना है। रात का खाना, रात का जो भोजन है हमेशा हल्का होना चाहिए और सोने से तीन घंटे पहले होना चाहिए ताकि भोजन अच्छे से पच सके। रात को मूंग की दाल खा सकते हैं, ओट्स खा सकते हैं आप, ये सिर्फ स्प्राउट्स ले सकते हैं, बहुत सारी ऐसी हेल्दी ऑप्शंस हैं, सूप्स ले सकते हैं। स्पेशली ये जो लोग मैगी, नूडल्स, पास्ता और ये सब चीज़ें रात को खाते हैं वो नहीं खानी चाहिए। वो अच्छे भले इंसान को भी कोई ना कोई बीमारी देकर जाएगी वो चीज़। रात को नहीं खाएं, रात को हमेशा सादा, हल्का, स्वादिष्ट और पौष्टिक भोजन खाएं, ठीक है, जो कि आपकी body को लगे और हेल्दी बनाए body को, राइट। अब बात करते हैं डाइट की। डाइट में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हम ध्यान रख सकते हैं। सबसे पहली चीज़, हमें कभी भी भूखा नहीं रहना है। लेट से हमें भूख लगी है तो बीच बीच में खा सकते हैं, थोड़ा बहुत ले सकते हैं, मिड मील स्नैक्स ले सकते हैं। उसके बाद eat when you feel like, ऐसे धक्के से नहीं खाना है कि आ, स्वाद स्वाद में खा लिया कि आज ये बना था तो मैंने ये खा लिया, ऐसा नहीं करना है। मेन मील्स आपके दिन में सिर्फ दो ही होने चाहिए, एक सुबह नाश्ता और शाम को। Ayurveda के अकॉर्डिंग बता रही हूँ आपको, ठीक है। ओवर ईट मैंने पहले भी बोला नहीं करना चाहिए, वो इन इन रिटर्न आपको ओबेसिटी देगा, ठीक है। If possible have foods in their best natural form. इसका मतलब ये है कि जो फूड्स ऐसे हैं जो रॉ खाए जा सकते हैं उनको कोशिश करें कि रॉ फॉर्म में ही खाएं, पकाकर ना खाएं, क्योंकि पकाने से थोड़ी न्यूट्रिशनल वैल्यू फूड्स की कम हो जाती है। Try eating food as soon as it is cooked. अड़तालीस मिनट के अंदर अंदर खाना पका हुआ आपको खा लेना चाहिए। आ, उसके बाद वो स्टेल होना स्टार्ट हो जाता है। और घर का खाना बना हुआ खाएं, ताज़ा भोजन खाएं। और एक बात, जो भी घर में खाना बना रहा है उनकी mental state of mind peace पे होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जब खाना बनाते हैं आपकी वाइब्रेशंस खाने में जाती हैं, तो जिस वृत्ति से आप खाना बनाएंगे उसी वृत्ति का ही खाना होगा और वो वैसे ही हेल्पफुल रहेगा जो उस खाने को खाएगा, ठीक है। तो अब थोड़ा फूड्स के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं कि किस डायबिटिक पेशेंट के फूड्स को लेके बहुत सारे मिथ्स हैं कि ये खाना चाहिए, वो नहीं खाना चाहिए, कितनी मात्रा में खाना चाहिए। तो थोड़ा सा इस चीज़ को डिटेल में बात करते हैं कि कौन-कौन से फूड्स हमें लेने चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं वेजिटेबल्स की। वेजिटेबल्स में जैसे कि सब जानते हैं डायबिटिक पेशेंट को कड़वे फ्रूट्स या फल या सब्जियां खाने को कहा गया है, तो करेला है, परवल है, घिया है, कद्दू है, ब्लैक पेपर है, सॉरी पेपर्स जो या ग्रीन बीन्स हैं, ये सब रिकमेंडेड हैं diabetes के पेशेंट को इन वेजिटेबल्स। आप रॉ फॉर्म में खा सकते हैं वो वेजिटेबल्स जो रॉ फॉर्म में खाई जा सकती हैं, नहीं तो इनको कुक करके फ्रेश बना हुआ खाना, वार्म खाना खाना है, ठीक है। इसके बाद अगर फ्रूट्स की बात करें, फ्रूट्स में चेरीज़ हैं, बेरीज़ हैं, पीचीज़ हैं, प्लम्स हैं और एप्पल्स हैं, पियर्स हैं, है ना, ये सब। कीवी है, कीवी में पोटेशियम होता है, विटामिन सी है, तो ये सब चीज़ें आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाती हैं, ये फाइबर रिच भी हैं और पचने में आसान है और डायबिटिक पेशेंट इनको खा सकते हैं। अब लोगों को ये बहुत रहता है कि गर्मियां हैं, गर्मियों में आम खाएं या ना खाएं। मैं किसी भी चीज़ को खाने से मना नहीं करती हूँ, आप बिल्कुल खा सकते हैं मैंगोज़, लेकिन मॉडरेशन में खानी है। जिन चीज़ों से लगता है कि diabetes बढ़ सकती है उन चीज़ों को मॉडरेशन में लेना है। जैसे कि वंस या ट्वाइस वीक में ले लिया, वो भी दिन के टाइम मैंगो को, रात के टाइम नहीं लेना, पचने में थोड़ी दिक्कत होती है, एब्जॉर्प्शन में दिक्कत होती है रात के टाइम, स्पेशली डायबिटिक पेशेंट के लिए। तो दिन में आप मैंगो बिल्कुल ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करें अगर नट्स की, नट्स में आलमंड्स हैं, वॉलनट्स हैं, पिस्ताचियोज़ हैं, और जो मेन सुपर फ़ूड है डायबिटिक पेशेंट के लिए नट्स में वो है मखाना, जो लोटस के सीड्स होते हैं। मखाने आप किसी भी टाइम में ले सकते हैं, आप उनको हल्का सा तवे पे ड्राई रोस्ट करके रख सकते हैं या थोड़ा सा घी में उसको रोस्ट करके रख सकते हैं, थोड़ा सेंधा नमक उसमें डाल के। कभी भी किसी भी टाइम में मिड मील स्नैक के रूप में मखाने को लिया जा सकता है। इसमें भरपूर कैल्शियम है, भरपूर फास्फोरस है, विटामिन डी है, तो मखाना एक सुपर फ़ूड है डायबिटिक पेशेंट के लिए। मखाना डायबिटिक पेशेंट को अपनी डाइट के अंदर ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। इसके बाद बात करें सीड्स की। सीड्स में मेथी के दाने हैं, सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड होते हैं मेथी के दाने। मैं आपको अभी इसी वीडियो में आगे बताऊंगी कि मेथी के दाने को किस तरह से आपको लेना है। इसके अलावा चिया सीड्स हैं, फ्लैक्स सीड्स हैं, सनफ्लावर सीड्स हैं, इन सब सीड्स का आप चूरन भी बना के ले सकते हैं। एट ए टाइम एक ही सीड लेना है, ये नहीं कि सारे सीड्स को मिक्स कर लिया और ले रहे हैं, वो एब्जॉर्ब नहीं होंगे और दिक्कत कर देंगे। कोई एक सीड जो भी आपको लगता है आपकी body के कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग आपको ठीक लगता है कि आपको पच जाएगा, वो सीड आप ले सकते हैं। उसको रोस्ट करके उसका पाउडर बना के लिया जा सकता है, या अगर पाउडर आपसे नहीं लिया जा रहा तो सब्जियों के अंदर जैसे हम जीरा डालते हैं, अजवाइन डालते हैं, तो ये सीड्स भी डाले जा सकते हैं। या अब सर्दियाँ आ रही हैं तो उसमें पंजीरी या पिन्नी में अलसी के अलसी और गूंद और खस ये सब मिला के आप पिन्नियाँ या पंजीरी बना के खाया जा सकता है इसको, ठीक है। तो अब बात करते हैं what does Ayurveda say about diabetes. ऐसा तो नहीं होगा कि Ayurveda के बारे में बात नहीं करूँगी। तो Ayurveda में तीन चार ऐसी चीज़ें हैं जो मैं बता सकती हूँ आपको। वैसे तो Ayurveda में बहुत विस्तार से इसका वर्णन किया गया है प्रमेह रोग का, मधुमेह रोग का, लेकिन बहुत एक एक चीज़ को डिटेल में बताने लगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो मैं आपको चार या पांच ऐसे बेसिक नुस्खे बता देती हूँ जो ऑलमोस्ट हर पेशेंट ले सकता है। फिर भी मैं रेकमेंड करूँगी कि अपने आप से कुछ नहीं लेना है, ठीक है। अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह से उनको दिखा के अपनी body के अकॉर्डिंग लेना है, डोज अपने डॉक्टर से आपने सेट करवानी है। तो सबसे पहले तो आयुर्वेदिक व्यू पॉइंट से मैं बताऊंगी कि आपको अपनी डाइट के अंदर स्मूदीज़ को ऐड ऑन कर लेना चाहिए। स्मूदीज़ में आप हर्बल स्मूदी बना सकते हैं। herbs में जैसे थोड़ा पुदीना, धनिया डाला, कोई भी एक फ्रूट डाल लिया जो भी आपको ठीक लगता है, उसमें आपने थोड़ी सी हनी डाल ली, राइट, थोड़ी सी कर्ड डाल ली, दही जिसको बोलते हैं, और दही फ्रेश होनी चाहिए, ताज़ी होनी चाहिए और खट्टी नहीं होनी चाहिए, मीठी होनी चाहिए। उसके अंदर पांच ऐसी herbs हैं जो सुपर herbs हैं जो डायबिटिक पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं। उसमें सबसे पहले आता है दालचीनी, देन काली मिरी जिसको काली मिर्च भी बोलते हैं, देन तुलसी, मेथी के दाने। इसके दाने भी आप अगर आप सीड्स ऐसे खाना चाहें तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप उसका पाउडर बना के उसको थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करके तवे पे उसका पाउडर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और हल्दी, हल्दी इज़ एंटी इन्फ्लामेटरी. आपकी body के अंदर किसी भी वजह से कोई भी इन्फ्लामेशन है किसी भी ऑर्गन में, तो हल्दी उसको ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। और हल्दी में प्रोटीन्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। जैसे कि डायबिटिक पेशेंट को बोला जाता है कि आप अपनी डाइट में से कार्ब्स को हटाइए और प्रोटीन्स के ऊपर ज़्यादा फोकस कीजिए, तो हल्दी आपकी इस चीज़ को भी पूरा करती है। तो स्मूदी दिन में एक या दो बार डायबिटिक पेशेंट ले सकता है। इसके अलावा अगर मैं चूरन में चूरन की बात करूँ तो नागरमोथा, दारू हल्दी, देवदारू और त्रिफला। त्रिफला में आंवला, हरड़ और बहेरा तीन चीज़ें आ जाती हैं। इन पाँचों छः ड्रग्स को अच्छे से चूरन बना के हनी के साथ मिक्स करके भी लिया जा सकता है, गुड़ के साथ भी लिया जा सकता है, या इसका क्वाथ यानी कि डिकॉक्शन बना के भी इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत से लोगों को ये मिथ होता है कि डायबिटिक पेशेंट को चावल नहीं देने हैं। चावल वाइट राइस दें या ब्राउन राइस दें, और अगर दें तो कितनी क्वांटिटी में दें और कैसे दें। मैं ये कहूँगी कि चावल को लेके बिल्कुल भी वरीसम होने की आपको ज़रूरत नहीं है। चावल आप खा सकते हैं, बस रात को नहीं खाने, और जो चावल आप यूज़ करेंगे वो एक साल पुराने या दो साल पुराने होने चाहिए, ठीक है। साठी चावल यूज़ कर सकते हैं आप, शाली चावल यूज़ कर सकते हैं, बांस का चावल है वो यूज़ कर सकते हैं, टांगुन का चावल है यूज़ कर सकते हैं। बहुत लोग ये बोलते हैं कि अगर डायबिटिक पेशेंट अगर ज़िंदा रहना चाहते हो तो वीट छोड़ दो। ऐसा पॉसिबल है? आप खुद सोचो, स्पेशली नॉर्थ इंडियंस के लिए <laughs> ये पॉसिबल ही नहीं है, वीट को नहीं छोड़ा जा सकता। ओनली थिंग इज़ हम अपने डाइट को कट करने के बजाय उसको चेंज कर सकते हैं। कैसे? वीट के आटे में जैसे एक पोर्शन आपने वीट का आटा लिया तो उसमें हाफ पोर्शन हमने गेहूं का, सॉरी जौ का आटा डाल दिया, या हमने रागी का आटा डाल दिया, या बाजरा डाल दिया। तो जो मिलेट्स हैं या जो बारले हैं उनको हमने अपनी डाइट के अंदर शुमार करना है। जैसे कि जौ है, जौ को आप वीट के आटे में भी मिक्स करके इसकी रोटियां बना के खाई जा सकती हैं। जौ के आटे की लपसी भी बनती है, लपसी माने हलवा, इसका हलवा बहुत अच्छा रहता है, आप रूटीन में भी खा सकते हैं। डायबिटिक पेशेंट के लिए तो है ही है अच्छा, अदरवाइज़ अगर आपको नहीं है diabetes तो भी आप खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसके अलावा आप जौ के आटे का सत्तू ले सकते हैं। सत्तू में थोड़ा सा आपने जैगरी डाला, गुड़ जो होता है वो डाल दिया, और थोड़ा काला नमक डाल दिया, और थोड़ी सी हनी भी डाल सकते हैं अगर गुड़ नहीं डालना चाहते तो। प्रॉपर हनी मतलब फ्रेश फ्रेश होनी चाहिए, दूसरी प्योर होनी चाहिए। प्योर आजकल मिलनी थोड़ी सी मुश्किल है, अगर आपको लगता है कि आपके पास कहीं से कहीं ना कहीं से प्योर हनी अवेलेबल है तो प्योर हनी ही इज़ द बेस्ट. तो आप इसमें सत्तू में या जिसको माल्ट भी बोलते हैं, तो आप इसको इन सब चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो खैर की लकड़ी होती है, खैर मतलब जो हवन के अंदर जो हट, जो लकड़ी यूज़ करते हैं हम, खदिर की लकड़ी वो, और विजयसार की लकड़ी, इन दोनों लकड़ियों का अच्छे से चूरन बना के इनको हनी के साथ चाटने से भी शुगर में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है डायबिटिक पेशेंट को। और चंद्रप्रभावटी है, शिलाजीत है, वसंत कुसुमाकर रस है, बहुत सारी ऐसी मेडिकल मैं आपको टर्म्स बता दूंगी मेडिसिन्स की जो यूज़ होती हैं diabetes में, पर वही बात है, लेनी नहीं है खुद से, ठीक है। अपने पेशेंट, अपने डॉक्टर से बिना पूछे किसी भी चीज़ की, स्पेशली मेडिसिन की कंजप्शन नहीं करनी है। डाइट और lifestyle का मैंने आपको थोड़ी सी बताने की कोशिश करी है कि क्या क्या चीज़ें डायबिटिक पेशेंट के लिए अच्छी रहती हैं, वो हम उनको अपनी डाइट में ऐड ऑन कर सकते हैं। I hope मेरा ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रहा होगा। स्टिल इसके अलावा अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो you can ask me, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। I give online consultation also. Thank you for watching me. Have a good day. Thank you.